तो यहां चल रही है मेरी जानी की तैयारी बैग्स वगएरा रेडी हो रहे साथ साथ में मुमी बना रहे थे टिका बिर्यानी और बहुत ही बलते ना मेरे ले स्पेशल किया जा रहा था जो कुछ वो लोग कर सकते हैं तो यहां पे हो गए थे चावल भी रेडी सब कुछ के लिए और खास मतलब पहले भी बिर्यानी बन चुकी थी वो बहुत ही यमी थी तो मैंने बुला कि लास्ट बार एक बार फिर बना दो ममी क्योंकि यहां आने के बाद वो सारा टेस्ट ना बहुत मिस्करने वाली हूँ मैं और बस कुछी वक्त बचा था इवनिंग की मेरी खुश थे मार्शा को तो अंदाजा ही नहीं कि अब शाम में उसके साथ क्या होने वाला है उसको कोई आइडिया नहीं था तो खैद और फिरका का वक्त हो गया था सब लोगों ने दादी वगेरा मेरे घर पर आ गए थे हम सबने मिलके एक साथ में पुरा खाना वगेरा खा पसंद करती है जब भी बिर्यानी बंदी है तो घर पे हो रहा था थोड़ा बहुत सेलिब्रेशन्स केक वागेरा लेकर आ गए थे बच्चों के लिए यह मेरा प्यारा सहुरहान की यान और मार्शा तो इतनी खुश थी बच्चे तो बहुत एक्साइड़ थे केक देखिए क्षके खाए लो ओ तू कैसा खारी जिए ओ परले इसको कटवा ल कि मेर्शा भूता है को हो बिक्षली बछली तू यू। वोमत लें veya एक तरह है ते जिए टेगा अनलर है इसका हम कुछ होड़ों मार्शा का बढ़े नहीं था यहां पर लेकिन बस ऐसी सेलिबरेशन चल रहा था और यह मेरे क्यूटी से हो रहा है माशाला सब बचे बहुत इंजॉई करे थे हो गया था इवनिंग का टाइम यहां पर बैट के हम सब वेट करे थे पहले सचो ओला से चले जाते क्योंकि अबदिल्ला नहीं था और यह सारे मेरा बैग्स भाई इतना सारा सामान था उफ क्या बताओ तो बहुत मैं एक्साइटेड भी थी और लेकिन अबदिल्ला आ गया था शाम में मतलब जाने से पहले तो यह बहुत बड़ा सप्राइज उसने दिया मुझे कि वह एक्सपेक्टेड था कि वो रहेगा नहीं रहेगा डाउटफुल था पर अलम दिल्ला जाने से पहले वो आ गया यहां पर पपा कर रहे थे मेरे सारे कार्टून्स पे नाम वगएरा लिखना करना कुछ कुछ पूरे साइड लिख रहे थे बहुत हेल्प करें तयार पूरी फैमिली मेरी दादी वगरा बहुत खुछ थे अभी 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 माम की ताइम पर पाहँच गया थे तो यह पांछण नहीं था दो पिकर चलोग नख जालो चलोग गवरे चली चलोग गवरे चलोग और वे तो अब नेट गया गया थे दूग तो कि कि इसको नहीं है यह सब बढ़ कर दो सामान मेरा इतना ज्यादा कि पूरी डिकी पीछे की पूरा सब कुछ भर गया था वट खेर गाड़ी बड़ी थी तो सब कुछ हो भी या फिट लाई और पतले राते हैं इस नहीं है यहां पे हो गया तो सारा सामन्ट से दादी को कह दीती है लाफ बहुत जादा रो रहे थी बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा तो ने छोड़के जाने के लिए और पहुंच यह थे एरपोर्ट के तरफ जैसे जैसे रास्ता जा रहा था वह बहुत तकलीफ हो रही थी क्योंकि जो टाइम अभी आने वाला है सब को छोड़के जाने का वो बहुत ही तकलीफ होने वाला है और लिटरिली बहुत बुलते हैं पुरे रास्ते बर हम सब दुआ कर रहे थे परिशान भी थे कि क्या करें बहुत स्ट्रेस हो रहा था सब लोगों को इरपोर्ट पहुंचते ही मार्शा समझ गई थी कि अभी जाना है क्योंकि आते वक उसने सारा सीन सब कुछ देख रखी थी तो वो तो भाई उसने देखते हैं अंदाजा लगा की कि मुझे कुछ जाना पढ़ने वाला है बहुत रोई है वो कि मुझे कुछ नहीं जाना है तो खेर यहां पर इतना चेंजिस आगे है एरपोर्ट पे भी कि आपको जादा डाइम स्टे करने नहीं मिलता है तो हम लोग पिछ है एर खेर कि मुझेर कि तम ज्याना बुद बाल को कि मेंरोओ कि मुझे ghost भी कि मुझे मुझेली स्टे कुछ झाल ग्राइम इने कि मुझे मुझेक जए डिके स्टे कुछ टा दार और-, टा यहां अंत। चलो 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 बुच्छ लो गुट गल तो सारा इमिग्रेशन वगेरा क्लियर करने के बाद बैगे सब कुछ होने के बाद मैं आ गई थी प्लेन में क्योंकि बिल्कुल रिकॉर्ड करने का टाइम नहीं मिला मार्शा इतना जादा परेशान कर रही थी और साथी साथ मेरा लगिज भी एक्स्ट्रा था तो उसके लिए भी बहुत मुझे मैनेज करना पड़ा लेकिन अलहमदुल्ला सबकी दुआ मेरे साथ में थी तो सब कुछ असानी से हो गया जो मैंने सोची भी नहीं थी तरह सामान के लिए तो यह सब जो दूआ ही है और सब हम जो कहते हैं किसी के लिए कुछ अच्छा करो तो आपको रिटन में ज़रूर मिलता है और ये वक्त तो जाना था ये एक नाएक दिन आना है तो बहुत टाइम बाद वेकेशन स्पेंड करने के बाद त्री मन्स के बाद मैं पूरा वापस जा रही हूँ कुवेट तो बस चलते हैं और सो भी गेती बहुत जादा थके और सुबह के बज रहते हैं कुछ चार सारे च बहुत नीन भी आरी थी थकान भी थी बट खेर थोड़ा वेट करना पड़ा टाइम पर नहीं आपाए उसे बड़ इस ओके होता है कभी-कभी तो बस आ गए थे दोनों जाके कुछ ना कुछ ले आया है बहुत सतारी थी कुछ उसे चाहिए था टॉइस वगेरा कैंडी तो फाइनली कुछ वी आ बैक टू कुछ और अलहम्दल्ला अर्ली मॉनिंग सुबह सुबह पहुँच गए तो यहां के जो रोड्स है वो इस तरह से खुले-खुले साफ सुतरे सब देखने मिल गया बहुत ही संराइज हो रहा था यहां पे अर्ली मॉनिंग का टाइम था और इतनी ज्यादा गर्मी थी ओमाई गॉड तो यह रहा मेरा पूरा व्लॉग थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग अपना तेर सारा खयाल रखी